हालो बच्चो लेट्स रीटा कोश्चन सेल इलाउगेशन इन इंटरनोडल रीजियल्स अफ ग्रीन प्लांट्स टेक्स प्लेस ड्यू तू ऑप्शन इस साइटो कांडिन्स, ऑप्शन बीजी परेलिन्स, ऑप्शन C इथिलीन और ऑप्शन D इंडोल असेटिक आसिद आएए इस कोश्चन को हम सौल करते हैं एक की कंसेट के साथ and here the की कंसेट इस सेल इलाउगेशन इन इंटरनोडल रीजियन तो इंटरनोडल रीजियन पर क्या हो रहा है? सेल इलाउगेशन, सेल इलाउगेशन की बात हो रहे, सेल इलाउगेशन तो आईए हम देखते हैं कि sail elongation जो internodal area होता है वो क्या है, exactly क्या है तो जहां से पत्ता arise होते है, in stem that region is called node तेक्या, मालों कि यहां पे the leaves are arising तो यह हो गया node region ठीक है, internodal region is this region, the area between two nodes, जो अंदर बीच में होता है, यह वाला जो region है, that is called internodal region तो यह वाला क्या हो गया, internodal region तो यह वाला section का cell जो होता है सेल का elongation होने के लिए कौन सा हॉर्मोन responsible है, यह देखते हैं, यहां पे जो फाइटो हॉर्मोन है, जैस्ट फाइटो हॉर्मोन मेंज जो हॉर्मोन प्लांस में होते हैं, तो यहां पे 1, 2, 3, 4, 4, चार्ड, फाइटो हॉर्मोन में पे रेस्पोंसिबल नहीं है, तो यह वाला dominance के लिए होता है, cell growth के लिए होता है, बट यह internodal region का elongation है, इसमें इसका कोई रोल नहीं है, तो यह वाला नहीं होगा, तो हमारा answer होगा option B, which is gibberi lens, so I hope you have understood the concept well, best of luck.